Python programming के बेसिक्स को क्लियर करते हुए हम स्टेप बाय स्टेप आगे बढ़ रहे हैं और ये वीडियोस भी उसी सीरीज़ में बनाई जा रही हैं ताकि आप एक ज़ीरो लेवल से लेकर के किस तरीके से इंक्रीजिंग ऑर्डर में आगे बढ़ सकते हैं। सो, हमने लास्ट वीडियो में कवर किए थे फंक्शंस, प्रोसेस क्या होता है फंक्शंस का। यहाँ पर कुछ कॉमन फंक्शंस लिखे हुए हैं जो इनबिल्ट फंक्शन है Python के, इनपुट आउटपुट फंक्शन है, डेटा टाइप को कन्वर्जन के लिए फंक्शन है, कुछ मैथमेटिकल फंक्शंस हैं और अदर फंक्शंस भी दिए हुए हैं। तो Python के इन फंक्शंस का यूज करते हुए प्रोग्रामिंग के पहले या हम कह सकते हैं control statement की ओर हम बढ़ रहे हैं, जिस स्टेटमेंट को बहुत कॉमनली हर प्रोग्रामिंग लैंग्वेज में यूज करते हैं, if else statement. If statement जब आपको रिजल्ट देना होता है कंडीशन के अकॉर्डिंग, जैसे हमने इक्वल्स टू ऑपरेटर पढ़ा था एंड ऑपरेटर के साथ में कि अगर ये कंडीशन दोनों साइड की ट्रू होती है तो आंसर ट्रू आएगा, अदरवाइज फॉल्स आएगा। तो अगर यही काम प्रोग्रामिंग में करना हो, Python में करना है, हम कोई कंडीशन दे दें, कंडीशन लाइक क्या हो सकता है, जैसे आपकी एज 18 साल या 18 साल से ऊपर है, तो अगर आप 18 या 18 से ऊपर हैं तो आप वोट दे सकते हैं, अदरवाइज नहीं दे सकते। यानी जब कोई चीज कंडीशन के बेस पे जिसका रिजल्ट डिसाइड हो, decision control statement, if yes तो ये हो जाए और अदरवाइज ये हो जाए, तो ये स्टेटमेंट होती है इफ और एल्स की स्टेटमेंट। इसमें हम और भी कर सकते हैं, जैसे कोई नंबर पॉजिटिव है या नेगेटिव है, कई तरीके की स्टेटमेंट का हम यूज कर सकते हैं। जैसे सामने यहाँ पर एक एग्जांपल लिया हुआ है if statement को लेकर के, age equals to int input enter your age, यहाँ पर एज वैल्यू हमने एक एज नाम के वेरिएबल में एक्सेप्ट कराई है और यहाँ पर हम चेक कर रहे हैं if age greater than equals to 18 colon, ये कॉलन लग गया यहाँ पर, आगे हैशटैग लगा है तो ये हैशटैग हमारी सिंगल लाइन कमेंट है जो हमारे कोड पर तो होगी लेकिन ये प्रोग्रामिंग पर रन नहीं होगी। इसको चेक करते हैं, हम इसको कोड को कॉपी करते हैं और Python इंटरप्रेटर पर लेकर चलते हैं स्पाइडर पर। तो हमने Python का स्पाइडर इंटरप्रेटर ओपन किया हुआ है, यहाँ पर हम इस कोड को लिखेंगे या सिंपली मैं आपके लिए लिख देता हूँ, एज नाम का एक वेरिएबल डिक्लेयर किया जिसमें मैंने इंट एक फंक्शन लगाया। इंट के अंदर भी हम यहाँ पर एक और फंक्शन लिखते हैं, इनपुट फंक्शन, इनपुट, और इनपुट में हम एक स्ट्रिंग दे देते हैं एंटर योर एज और डबल कोट्स को बंद करते हैं। ये स्टेटमेंट कंप्लीट हो गई। इस स्टेटमेंट का मतलब आप सबको समझ में आ गया होगा, एज एक वेरिएबल है जिसमें हमने एंटर योर एज नाम का एक स्ट्रिंग प्रिंट कराया। इनपुट फंक्शन ने एक वैल्यू गेट करी जो कि स्ट्रिंग टाइप की आएगी, क्योंकि जब भी आप इनपुट लिख करके कुछ भी एक्सेप्ट करेंगे, कुछ भी वैल्यू यूजर से लेंगे, वो हमेशा स्ट्रिंग टाइप की आएगी, कैरेक्टर टाइप की आएगी। और फिर हमने एक इंट फंक्शन लगाया कि इसमें जो भी वैल्यू आए उसको इंटीजर में कन्वर्ट कर दे, एक नंबर में कन्वर्ट कर दे, कंप्लीट नंबर में। तो ये फंक्शन जो इतना लिखा हुआ है यहाँ से यहाँ तक, इसका मतलब हम पहले भी डिस्कशन कर चुके हैं कि आप जो भी लिखेंगे वो इंटीजर टाइप में कन्वर्ट होके एज वेरिएबल में आ जाएगा। तो ये इतना काम हुआ, एज वेरिएबल में हमने एक इनपुट ले लिया।
अब हम यहाँ पर कंडीशन चेक करेंगे। इफ, इफ को लिखने के लिए I F लिखेंगे, age variable greater than equals to 18, तो ये मैंने कंडीशन लगाई। लॉजिकल एक ऑपरेटर जो रिलेशनल ऑपरेटर है, इसमें मैंने age greater than equals to 18 condition को पुट किया और उसके बाद मैंने कॉलन लगाया। ये कॉलन बता रहा है कि यहां से एज का एरिया शुरू होता है, यहां से एज इफ की जो कंडीशन है वो शुरू होती है। उसके बाद हमने एंटर किया। अब आप देखिए जैसे ही मैंने एंटर किया तो इफ से थोड़ा सा आगे आकर के कर्सर ब्लिंक कर रहा है, जबकि अगर मैं यहां पर एंटर करता हूं तो कर्सर मेरा बिल्कुल स्टार्टिंग लाइन पर आ रहा है, लेकिन इफ कंडीशन के बाद अगर मैंने एंटर प्रेस किया तो ये कर्सर ऑटोमेटिकली इफ से आगे आकर आ रहा है। अब इफ से आगे इसलिए आ रहा है क्योंकि इसमें indentation होता है। अब जो भी आप मैं यहां पर कोड लिखूंगा वो इफ ब्लॉक के अंदर होगा। मैंने लिखा प्रिंट स्टेटमेंट, प्रिंट फंक्शन जो प्रिंट करने का काम करता है, you are eligible for vote, आप वोट के लिए एलिजिबल हैं। अब ये स्टेटमेंट मैंने इफ के अंदर लिखी है। अब ये कैसे पता चलेगा ये स्टेटमेंट इफ के अंदर है? क्योंकि इफ के ब्लॉक से थोड़ा सा आगे है। आप ध्यान से अगर देखेंगे ये लिखा है if age greater than equals to 18, if मेरा कीवर्ड है, age greater than equals to 18 मेरी कंडीशन है जो चेक करेगी कि एज में जो वैल्यू आई है वो 18 या 18 से ज्यादा है या नहीं है, और अगर है इट मीन्स ट्रू है, तो उसके बाद ये प्रिंट होना चाहिए you are eligible for vote. लेकिन अब अगर मैं एंटर प्रेस करूं और बैक स्पेस दबा के यहां पर भी एक प्रिंट स्टेटमेंट लिख दूं, मैं यहां पे लिख देता हूं I am not in if body, कि मैं इफ बॉडी का पार्ट नहीं हूं। ये इफ का पार्ट नहीं है, जबकि ऊपर वाली जो स्टेटमेंट प्रिंट स्टेटमेंट है ये इफ का पार्ट है। तो अभी कंफ्यूज नहीं होते हैं, पहले हम इस कोड को रन कराते हैं। इस फाइल को सेव कर लेते हैं इफ एल्स के नाम पे। ये ऑलरेडी सेव है, मैं इस फाइल को इफ एल्स के नाम से सेव कर देता हूं और आपको इस वीडियो की डिस्क्रिप्शन में ये फाइल हम शेयर कर देंगे, तो आपको कोड समझने में और इजी रहेगा। अभी इस फाइल को मैंने इफ एल्स के नाम से सेव कर दिया है। हम इसको रन करते हैं। राइट हैंड साइड पर आप देखेंगे कंसोल आउटपुट पे इसका एक्सेप्टेंस वैल्यू आएगी। तो आप देख रहे हैं यहाँ पर उसने पूछा एंटर योर एज, हमने यहाँ पर एज डाली 18। अब यहाँ पे दो वैल्यू प्रिंट हो रही हैं, you are eligible for vote और I am not in if body. It means आपने 18 डाली एज, तो उसने इस वैल्यू को भी प्रिंट किया और इस वाली स्टेटमेंट को भी प्रिंट किया। कब? जब मैंने यहाँ पर एज इनपुट 18 दिया। हम इसको दोबारा रन कराते हैं और इस बार हम एज की वैल्यू कम रखेंगे, हम रखते हैं 15। अब अगर मैंने 15 दिया तो अब आप देखिए यहाँ लिखा आया I am not in if body, यानी कि जब इफ वाले पार्ट पे कोई कंडीशन ट्रू नहीं हो रही है तो ये वाली स्टेटमेंट चल रही है, ये वाली स्टेटमेंट रन हो रही है। ये स्टेटमेंट इफ का पार्ट नहीं है, यानी अगर आप अपने प्रोग्रामिंग में ये दोनों लाइनें हटा देते हैं तो भी ये प्रिंट होगी, इसका किसी कंडीशन से कोई रिलेशन नहीं है। यही समझाने के लिए कि ये एलिजिबल फॉर वोट वाली लाइन आपकी इफ पार्ट का हिस्सा है, इसलिए हमने इफ के आगे प्रिंट स्टेटमेंट लिखा। अगर मैं दोबारा एक एंटर करके यहां पर प्रिंट लिखता हूं सेम गैप पर I am in if body, तो ये आपका इफ के अंदर है क्योंकि सेम इंडेंटेशन पर है। इफ से आगे जो प्रिंट है ये गैप पर है, इट मींस ये भी इफ का ही पार्ट है। अगर ये प्रिंट स्टेटमेंट आपकी इधर हो जाती, यानी इफ के इक्विवेलेंट आ जाती, इफ के बराबर आ जाती, तो फिर ये इफ के ब्लॉक से खत्म हो जाएगी। आप इसको ऐसे भी समझ सकते हैं कि ये कॉलन जो है ये इफ की शुरुआत है, ये बताता है कि इफ यहां से शुरू होता है, लेकिन अगली कोई भी स्टेटमेंट जो इफ के बराबर में आ जाएगी तो वो ये बताएगी कि भाई ये इफ की बॉडी अब खत्म हो गई है, अब इफ का जो रिलेशन है वो काम नहीं करेगा। तो अब अगर मैं यहां पर इस लाइन को दोबारा हम वैल्यू प्रिंट कराते हैं और चेक करते हैं, मैंने फिर यहां पर एक 15 एज डाल देता हूं, देखिए राइट साइड पर, तो अब आप देखेंगे I am not in if body, यानी अब भी केवल यही वाली स्टेटमेंट प्रिंट हुई है, ऊपर की दोनों स्टेटमेंट नहीं हुई, क्योंकि ये दोनों किसका पार्ट है, इफ का पार्ट है। ये दोनों कब प्रिंट होंगी, जब ये वाली कंडीशन ट्रू होगी। दोबारा रन कराते हैं, इस बार हम एज डालते हैं 19, तो 19 कंडीशन ट्रू है तो इसलिए तीनों लाइन प्रिंट हो रही हैं, you are eligible for vote और I am in if body और I am not in if body, क्योंकि I am not in if body वाली जो ये प्रिंट स्टेटमेंट है ये यूनिवर्सल है, ये इस प्रोग्राम में रहेगी रहेगी, इसका इफ कंडीशन से कोई रिलेशन नहीं है। तो आपको ये सिंगल इफ समझ में आ गया होगा कि अगर आप if statement लगाते हैं और इस गैप को देकर के जब आप प्रिंट स्टेटमेंट में कुछ भी लिखेंगे तो वो इस कंडीशन का पार्ट होगा। इतना हिस्सा ये इफ का पार्ट है। इफ की कंडीशन यहां से शुरू होती है और यहां पे खत्म होती है। इसके बाद आप जो भी लिखेंगे और इसके गैप देकर के लिखेंगे, इतना स्पेस देंगे, इस इंडेंट, इंडेंट आप इसे देंगे, तो वो सारा काम इफ बॉडी के अंदर होगा। उसके बाद है जैसे ही आप इफ के बिल्कुल बराबर में ले आएंगे किसी भी स्टेटमेंट को, तो वो इफ के पार्ट से बाहर चली जाएगी। अगर हम एक काम करते हैं, इस वाले सेकंड प्रिंट स्टेटमेंट को थोड़ा सा पीछे कर लेते हैं, इसको थोड़ा आगे रखा, इसको थोड़ा सा हमने पीछे किया। आप देख रहे हैं यहाँ पे येलो एक आइकन भी आ गया है, ये लिखा भी आ गया है unindented doesn't match any other indentation, कि ये किसी भी इंडेंटेशन लेवल को मैच नहीं कर रही। जरूरी नहीं है कि आप इसको इसके बराबर लाएं, आप इसको पीछे कर सकते हैं, तो दोनों इक्विवेलेंट हो सकते हैं। जब आप इसे रन कराएंगे तो आपका कोड बिल्कुल ठीक चलेगा। लेकिन अगर किसी को भी आगे पीछे आप करते हैं, मान लीजिए इसको थोड़ा पीछे कर दिया, इस स्टेटमेंट को आपने थोड़ा आगे किया, अब आप इसे रन करेंगे तो वो एक एरर देगा अनइंडेंट, क्योंकि ये इंडेंटेशन नहीं है प्रॉपर, आपको इसको भी इसके इक्विवेलेंट लाना ही पड़ेगा। तो इफ बॉडी के अंदर आप प्रॉपर कोई गैप दे करके जो स्टेटमेंट लिखेंगे वो इफ का पार्ट होंगी। तो ये आपको समझ में बात आ गई होगी।